नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे की तोरिब टैबलेट का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है, तोरिब टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और तोरिब टैबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते ह और यह भी डिसकस करेंगे की तोरिब टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, तोरिब एक ब्रैंड नेम है, तोरिब टैबलेट के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन पितोरिकोकसिब होता है, तोरिब टैबलेट 60MG, 90MG व एक 120MG की स्ट्रेंथ में जसे सूजन आ गई है, तोरिब टैबलेट दर्ध के साथ सूजन को भी कम करती है, तोरिब टैबलेट का उप्योग शरीर की मास्पेशियों में दर्ध होने पर, शरीर की हड्यों वर शरीर के जोरों में दर्ध होने पर, सिरदर्ध होने पर, दातों में दर्ध होने पर, कमर के दर्द, कान के दर्द और गले के दर्द आधी कंडिशन्स में तोरिप टैबलेट का उप्योग किया जाता है। साइड इफेक्स नहीं होते हैं। लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में तोरिप टैबलेट की वजह से कुछ साइड इफेक्स हो सकते हैं। तोरिप टैबलेट को लेने से किड्मी वर लिवर डैमेज हो सकते हैं। और शरीर में खून की कमी हो सकती है। इसके अलावा लंबे समय तक यानी लगातार कई महीनों या कई सालों तक तोरिप टैबलेट का सेवन करने की वजह से पेट में ब्लीडिंग होने का, दिल का दौरा पढ़ने का और लकवा लगने का भी जोखिम अधिक हो जाता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे की तोरिप टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है। तोरिप टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। आम तोर पर 18 साल से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर तोरिप 60 mg टैबलेट को दिन में एक बार ही लेने की सलाह देते हैं। बीमारी की गंभीरता ज्यादा होने पर डॉक्तर दोज को बढ़ा कर तोरिप 90 mg टैबलेट या तोरिप 120 mg टैबलेट को भी दिन में एक बार लेने की सलाह दे सकते हैं। कुछ व्यक्तियों को डॉक्तर केवल दर्ध होने पर ही तोरिप टैबलेट को लेने की सलाह देते हैं। तोरिप टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको टोरिप टैबलेट को आपके डॉक्तर वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। इसलिए इन कंडिशन्स में डोक्तर की सलाह के बिना टोरिप टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। टोरिप टैबलेट के साथ शराब का सेवन नहीं करना चाहिए। क्योंकि तोरिप टैबलेट के साथ शराप का सेवन करने की वज़ा से पेट में ब्लीडिंग होने का जोखिम अधिक हो जाता है। प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए तोरिप टैबलेट का सेवन करना सुरक्षित वर रेक्मेंडेड नहीं है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और अगर आपका टोरिप टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं। झाली संबंधित कर तो आपका लेन आपका है तो आपका हैं। और्श्ट कर स का दो और लेयेत को थेयून आपका कर देना। झाल झाल